हेलो माई यूटूब फैमली कैसे हूँ आप लोग उमीद करती हैं अच्छे होंगे मस्त होंगे तो आप सभी किक नएसे ब्लॉग में फिर से स्वागत है और इधर देखे यह सुबह का टाइम है और सरफ बल भीया आयते सरफ देने के लिए क्यूंकि मैं इनी इवया से हमीश ऑप सुचते जब आया हैं तो खरीद लो इसतरा जाएंगे तो बोलेंगे कि इनके लिए आएं देने के लिए और यह खरीद नहीं रही है किसली मैं इनी से हम इसा सरफ ख्रैइट लेती हूं राता भी है तभी मैं खरीद करेश्टर रख लेती हूं और यह सरफ मुझे अच कोई भी सरफ यह चले गए थे नर देखने नार देखने के बाद से यह आई एह हमारे बच्छे खुश हो गए है करे के हमारे पापा कुछ खाने के लिए लाएं और इनकी पापा जरुरण छोड़ mi आज सब्सक्राइब लोग की सा रे यह बहित खालेंगे तब इनों का पेट नहीं वरेगा इसलिए जब तक यह लोग माजा नहीं पीएंगे हमाई लड़गी कैसे आस रहे हैं इन लोग की आदत लग गई है न माजा पीने की और देखिये लोग कैसे पी रहे हैं माजा यह सहीं दोस्तों हमें अच्छा लगते आए लेकिन बच्ची रोज रोज पीते थो थोड़ी तब खराब होने का भी डर लगता है कि यह ठंडा चीज है ना और यह कितना भी ठंडा हो हमारे बच्चे पी जाते हैं इदर देखे कैसे यह पी रहे हैं और यह लड़की यह देख रही थे कि मैं वीडियो बना रही तो यह खुद भी आ गए थी और उसके बास से मैं इधर आ गए यह जीरा है जीरा है और जो पाश्वरून होता है उसी को मैं साफ कर रही हूं इसलिए कि यह साफ रहता है तो जब आदमी खाना बनाएगा तो तो टाल देता जो उससाफ नहीं ढहता है तो खाना बनाने के साफ का रुट अच्छा नहीं लगता है इसलिए कोई भी चीज राता है थनिया हो जीरा हो चैने मत теперь मसाला होता है अब जाएम है जो साफ कर के अदिक्ट होती है इसलिए पहले जो चीज करके रख दो यह सही होता है तो इसलिए देखकर लिया जाता है तो सही रहता है लेकि कभी कभी आज आता है कोई नहीं देख पाता है वो लुग दुकान वाले ऐसे होते हैं कि बस जल्दी से देके हटाओ कि इसलिए मैं हमिशा इन्नों को साफ सुथर करके रखती है कोई भी मसाला आता है तो देखे में अपनी लड़की से बाते भी कर रहे थी पतने माई लड़की क्या बूली जा रहे थी और दोस्तों यह साम का टाइम है फिर इनके पापा नहर देखने चले गए थे क्योंकि नह क्योंकि नहर के पास जो होता है ना बहुत लोग कठार लगा रखें तो कवही कठार लेके आये थे और माजा और यह सुबह का टाइम है अगले दिन का हमाई लड़की मांग रही थी दूद तो आपने लड़की को देने जा रहे है दूद पहले लड़की हमारी डबे का लेकर देती हुने के लिए उसके बाद से फिर मैं कोई काम करूँगे यह दर देखिए थोड़ा स सा यह गरम हो गया है गरम होने के बाद से हैँ अपने रड़की को देदूंगी देदे पीने के लिए चूर लिपाई हो गई है यह मॉर्णिंग कई टाइम है जब तक मैं हमाई लड़की के दूद में पिला लेती हूँ तो भी मैं खाना उना बनाती हूँ नहीं तो खाना अगर फ़ना नहीं श्टर्ट कर दी है तो चिलाना शुरू कर देती है अगर देखिया हमारे बाबु पीड़े लेके खेल रहे हैं और हमने खाना बनने के लिए रख दी थी कि नहीं भी रखी थी साइद हम इधर आये थे पानी लेने के लिए तो देखें कि इनके बाबा यह जो बैगन है ना वह बैगन में इतनी केड़े पड़ जा रही थी तो इसको रखने का कोई मतलब नहीं है तो यहीं यह काट रहे ह है कहते हैं कि एक बार जो काट दिया जाता है उसके बास फिर बारिस आएगी आप फिर यह जो पनखेगा तो अच्छी बैगन देगी यहीं इन बैगन की छटईया हो रही है आई यह बैगन बस बोए थे दोस्तों लेकिन हम लोग सबजी इसका नहीं खापाई इस लेगी ज मतलब रहा ही नहीं जब कोई चीज वो आओ फरे फरे कीरे पर जाए खाए नहीं तो फी का मतलब है तो अमने सुचा है कि चलो इसको छाट देते हैं क्या वला यह अब जाके अच्छे से फर जाए तो ठीक है नहीं फरे तो कोई बात ही नहीं है उसके बास से मैं इधर आ पर तो हमनी नहीं तोड़े थी हम किसी दूसरे के लिए तोड़े थे अम ने सूचा की जब इतना अधिक पर रहत है तो किसी और को भी दे देना चाहिए खाने के लिए घृत्ति की पटे नहीं के लिया आइब सब्सक्राइब कर दोए कि जब घर में छीज रहता है खाने वाला तो मन करता है खाने के लिए और इदर देखिए मुला रहें को देने के लिए तो आ यह घर के पीछे के आज दिए कितने ज़्यादा यहां पे घास है ज़्यादा हो गया है अब साफिर इसको भी करना ज़रूरी है क्योंकि आप सीजन आ गई है बरसात का बरसात में कीड़े मकौड़े ज़्यादा आते हैं और उसके बाद से मैं इधर आ गए थी कठार काटने क लगेगा अगर बीना सरसुकर तेल लगाई काट रहे हैं तो बहुत ज़्यादा हाथ में चपकता है तो इसलिए आज हमें बनानी है कटर के सब्जी में बच्चों के लिए थोड़ा सा दाल बनाई थी क्योंकि हमारे बच्चे कटर की सब्जी नहीं खाएंगे आई यह मैं सब्जी कट कर लिए थी फिर मुझे याद आए कि इनके पापा चले गए थे नर्ड देखने तो हम सोचे कि हमारे बच्चे बाहर होंगे तो यह अपने बच्चों के लिए देखने के लिए आये थे तो इदेखिए इनके पापा काट के रख दिये हैं और इदर मैं बना इनके पापा चाय पीते नहीं सिर्फ हमी चाय पीते हैं और इसके बासे यह आये थे लेवर इनको कुछ काम था तो पूराने कलोनी का चावी मांग रहे थे लेकिन चावी लगा नहीं तो फिर यह चलिया है और इसके बासे दोस्तों मुने कुछ भी सूट नहीं किया था अगर चैनल पर नए होंगे तो सस्क्राइब कर दीजिएगे थैंक्यू दस्तों